ये कहानी आलस की है। अगर आप इस कहानी को गौर से सुनते हैं तो आपकी ज़िंदगी में ये कहानी बदलाव ज़रूर लाएगी और आपकी ज़िंदगी में जितनी भी रुकावट है सारी दूर हो जाएगी। तो ये कहानी एक ऐसे युवक की है जो अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े सपने देखता था, लेकिन उन्हें पूरा करने के लिए मेहनत से बचता था। उसका नाम था रामू। रामू के मन में बहुत सारे सपने थे। वह एक बड़ा व्यापारी बनना चाहता था, अपने माता पिता का नाम रोशन करना चाहता था और गांव के बच्चों को मुफ्त में शिक्षा देना चाहता था। लेकिन उसकी सबसे बड़ी समस्या थी उसका आलस। रामू को हर दिन लगता था कि वह कल से मेहनत शुरू करेगा। वह हमेशा कहता था, कल से उठकर जल्द ही पढ़ाई करूँगा, कल से अपनी दुकान खोलूँगा, कल से अपने दोस्तों के साथ मेहनत करूँगा। लेकिन उसका कल कभी नहीं आता था। हर दिन सोने से पहले बड़े बड़े सपने देखता था, लेकिन अगली सुबह वह फिर देर तक सोया रहता था और दिन भर आलस करता था। एक दिन उसके गांव में एक बुजुर्ग संत आए। उन्होंने रामू को देखा और उसकी आलस भरी जिंदगी के बारे में सुना। संत ने रामू को बुलाया और एक कहानी सुनाई। उन्होंने कहा, बहुत समय पहले एक राजा के पास दो सेवक थे। एक सेवक बहुत मेहनती था और दूसरा बहुत आलसी। राजा ने दोनों को एक ही दिन एक ही काम दिया। दोनों को एक दूर के गांव से एक कीमती सामान लाना था। मेहनती सेवक ने तुरंत अपना सफ़र शुरू किया और समय पर वापस आ गया, जबकि आलसी सेवक ने सोचा कि वह थोड़ा आराम करके बाद में काम शुरू करेगा। लेकिन जब वह निकला तो रास्ते में ही रात हो गई और वह अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सका। राजा ने मेहनती सेवक को पुरस्कार दिया और आलसी सेवक को सजा दी। ये कहानी सुनकर रामू को समझ आ गया कि अगर वह अपने आलस को नहीं छोड़ेगा तो उसकी ज़िंदगी भी वैसी ही हो जाएगी। उसने उसी दिन से ठान लिया कि वह अब से आलस को अपने जीवन से निकाल फेंकेगा। उसने धीरे धीरे अपने कामों को समय पर करना शुरू किया। हर दिन थोड़ा थोड़ा प्रयास किया और अपने सपनों के लिए मेहनत करने लगा। रामू की ये मेहनत धीरे धीरे रंग लाई। वह पहले अपने गांव में एक छोटी सी दुकान खोलने में कामयाब हुआ, फिर धीरे धीरे उसने अपनी पढ़ाई में भी ध्यान देना शुरू किया। सालों की मेहनत के बाद रामू एक सफल व्यापारी बन गया। उसने अपने माता पिता का नाम रोशन किया और गांव के बच्चों के लिए एक मुफ्त स्कूल भी खोला, जैसा कि वह हमेशा से सोचता था। तो दोस्तों, इस कहानी से रामू ने और सभी ने ये सीखा कि आलस को दूर किए बिना सफलता की राह पर चलना असंभव है। अगर हम हर दिन थोड़ा थोड़ा करके मेहनत करें तो एक दिन बड़े से बड़े सपने भी पूरे हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये कहानी यही समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट कहानी में, तब तक के लिए धन्यवाद।